आज मैं आपको छट पूजा के बारे में कुछ मेर्वभवूरन बातें बताने जा रहा हूँ ये चार दिनों का त्योहार है और इसमें सूर्य भगवान की पूजा की जाती है चलिए हम आपको छट पूजा के बारे में बात बताते हैं और पहले दिन क्या है आपको जो बताया उसे नहायकार कहते हैं अब मैं आपको दुसरे दिन के बारे में बताने जा रहा हूँ जिसे लोगा कहते हैं और इस दिन आर्वे चावल का खीर और रोटी बनाते हैं पूज़ के दिन के बारे में बताने जा रहा हूं इस दिन जो भी पूजा करते हैं वो घाट पे जाके शाम को पानी में खड़े होकर ठेकवा और फल से सुर्य बगवान को अरख देते हैं पूज़ केरे बिर्वान कोज़ केरे बिर्वान हो जो साम को पूजा करता है वो चौथे दिन सुभा में घाट पे जाकर तूरे भगवान को पूजा करता है सुर्य भगवान की पूजा करता है और हावन करता है तो इसी के साथ यह पूजा समात चो जाती है जन्यवाद